नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। अमूमन जब दूसरे देश में चुनाव के नतीजे आ जाते हैं तब हम उसके चुनाव के बारे में चर्चा करते हैं। हम उस देश के संदर्भों के बारे में नहीं जानते। अगले महीने यूनाइटेड किंगडम में चुनाव होने वाले हैं। उन पर बातचीत करने के लिए, उन संदर्भों को जानने के लिए हमारे साथ हैं वैश्विक मामलों के जानकार प्रबीर। तो प्रबीर, जैसे कि हम अपने देशों में जाति धर्म के आधार पर जनाधारों को बढ़ते हुए देखते हैं, तो यूनाइटेड किंगडम, जिसे अमूमन हम लोग इंग्लैंड कह देते हैं, वहां की पृष्ठभूमि कैसे तैयार होती है?
अगर हम उसकी पूरी मैप को, यूनाइटेड किंगडम को देखें तो देखेंगे कि अलग-अलग जगहों पे जो पिछले चुनाव में राय आया है वो अलग-अलग किस्म का रहा है। दो मुख्य दल बहुत दिन यूनाइटेड किंगडम में है, कंजर्वेटिव्स और Labour Party, जो अमूमन ये तो एक एक इलेक्शन जीतता है, एक दूसरा इलेक्शन जीतता है। पिछले कुछ चुनावों में वहाँ पर भी कोalition बनना शुरू हुआ <clears throat> और Brexit के परिप्रेक्ष्य में वहाँ की राजनीति की और भी एक मोड़ देखने को आ रहा है। एक तो एंटी इमिग्रेंट वातावरण बना हुआ है, पर अगर हम देखें कि इस चुनाव में Brexit बहुत बड़ा भूमिका निभा रही है, पर उसके साथ-साथ अलग-अलग किस्म की अलग-अलग राय जो आई थी उसका इस बार क्या नतीजा निकलेगा ये भी देखने वाली बात है। पिछले बार अगर आप देखें तो आप देखेंगे स्कॉटलैंड जो नॉर्दर्न हिस्सा है वहाँ पर करीब 35 सीट स्कॉटिश एक पार्टी की आई थी जो वहाँ इंग्लैंड, इंग्लैंड से अपने आप को अलग करना चाहता है, मतलब यूनाइटेड, यूनाइटेड किंगडम छोड़ना चाहता है। उनका Brexit के बारे में राय कुछ दूसरा है, वो European Union के साथ रहना चाहते हैं और वहाँ पर अगर बहुमत देखें तो यही विचार रखती है कि हमें European Union के साथ रहना है और हम इंग्लैंड से आज़ाद होना चाहते हैं। इसका काफ़ी हद तक वहाँ पर एक प्रभाव रहा है। 50% लगभग ओपिनियन उसके पक्ष में है। नैरोली रेफरेंडम वहाँ पर पिछले बार डिफीट हुआ था। अगर हम देखें नॉर्दर्न आयरलैंड की, नॉर्दर्न आयरलैंड में जो अभी इस वक्त Conservative पार्टी के साथ है, इनका सत्ता इसीलिए है कि वहाँ DUP करके एक प्रोटेस्टेंट पार्टी जिसको कह सकते हैं वो Conservative पार्टी के साथ है और इसीलिए अभी उनकी कोalition बनी हुई है, नहीं तो उनकी मेजॉरिटी Conservative पार्टी की है नहीं।
DUP का कहना है कि हम European Union अगर इंग्लैंड यूनाइटेड किंगडम छोड़ेगी तो हम उनके साथ रहेंगे और एक सेक्शन आयरलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड में काफ़ी प्रबल रूप से ये कह रहा है कि रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के साथ जो हमारा संबंध रहे हैं, जो European Union एक होने के नाते बहुत सारे हमारे संबंध बनी हुई है, वो टूटनी नहीं चाहिए। तो ये जो स्थिति है, इसमें देखने को ये भी है कि अलग अलग जगहों पे अलग अलग राय स्थानीय और उसकी धर्म और उसकी आइडेंटिटी इसको लेके है। उसमें एक छोटी सी पार्टी वेल्स में भी है, जो यूनाइटेड किंगडम इसीलिए कहते हैं, इसमें वेल्स भी शामिल है। फुटबॉल टीम देखेंगे इनकी सबकी अलग अलग है।
हम्म
तो वेल्स में भी एक छोटी सी पार्टी है जो वेल्स में चार सीट लेके आई है। तो इसीलिए हम ये ना समझे कि जाति, धर्म, आइडेंटिटी ये सिर्फ थर्ड वर्ल्ड जिसे कहते हैं, दूसरे साउथ, ग्लोबल साउथ में ही होता है। ये एक्चुअली हर जगह पे होता है राजनीति में। ये सिर्फ जब दूसरे देशों पे आते हैं, जो वेस्टर्न मीडिया है इसको एक अनोखा चीज आइडेंटिटी, धर्म, जाति, ट्राइब इसके आधार पर विश्लेषण करती है, पर यही विश्लेषण यूनाइटेड किंगडम पर भी लागू होता है।
इसी बात को थोड़ा सा आप और स्पष्ट करेंगे कि धर्म, जाति और ये ट्राइब, ये ट्राइब शब्द आ गया और हम सोचते हैं कि बहुत विकसित देश है, इसको थोड़ा आप और स्पष्ट करें हमारे दर्शकों के लिए।
देखिए, एक हिसाब से स्कॉटिश ट्राइब्स कह सकते हैं, अगर वो पिछड़ा हुआ दे मुल्क होता उसको हम ट्राइब्स कहते हैं, ठीक है ना। तो ये तो कहने की बात है, ठीक है ना।
हम्म हम्म।
तो वो उस तरह से हम ना देखें, सबकी अपनी अपनी आइडेंटिटी है।
हम्म
एक ज़माने में इनकी भाषाओं में भी फ़र्क थी, अब जो है मोर लेस उसको अंग्रेज़ी सभी ने मान लिया है, पर अगर स्कॉट, वेल्श, आयरिश अंग्रेज़ी बोलते हुए देखेंगे उनके एक्सेंट से साफ हो जाता वो कहाँ से है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म
तो एक हिसाब से वो आइडेंटिटी की पहचान अभी भी उनमें शामिल है। मुख्य रूप में Brexit इन जितने सारे फिशर्स थे, जितने फ्रैक्चर्स थे, उसको और भी वाइडन कर दिया है, क्योंकि Brexit लेके सिर्फ ये बात नहीं है कि हम इस European Union के अंदर रहें या बाहर रहें, पर हमारे जो भारसाम्य है, जो इक्विलिब्रियम यूनाइटेड किंगडम के अंदर है और बाहर है, वो बिगड़नी नहीं चाहिए, या जो कहते बिगड़नी चाहिए, उन दोनों का बीच में भी अंतर है।
हम्म हम्म
जैसे नॉर्दर्न आयरलैंड का जो कैथोलिक सेक्शन है, जो बहुत बड़ा सेक्शन है, वो कहता है कि हमारे रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से हमारे संबंध इसके कारण टूटनी नहीं चाहिए, इसीलिए European Union हमें छोड़ना नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
स्कॉटलैंड जो है वो कहते हैं कि हम इंग्लैंड के अधीन इस तरह से नहीं रहना चाहते, हमें आज़ादी चाहिए। European Union होने के नाते हमारी कुछ और फ्रीडम मिल जाती है जो हम खो देंगे अगर हम यूनाइटेड किंगडम के अंदर रहेंगे। तो Brexit लेके जो एक्चुअल फिशर्स अंदर है वो वाइडन हो रहा है, बढ़ रहा है, क्योंकि ये सिर्फ Immigration जो जो राइट विंग फोर्सेस है वहाँ Conservative पार्टी, इसके बाद एक रिमे ब्रेक्सिटर्स कहते हैं जो निकलस फराज की संगठन है, जो कि अपने आप को आप देख सकते हैं वो जोड़ते हैं जो सिक्सटीज़ में जो पाकिस पाकी बैशिंग कहते थे पाकिस्तान के नाम पे, भारतवर्ष और पाकिस्तान दोनों जगहों से आए हुए लोगों को वहाँ पीटा जाता था, अटैक किया जाता था, तो उनसे वो संबंध रखते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
एक वाइट सुप्रीमिस्ट किस्म का उनकी राजनीति है। तो ये राजनीति ज़रूर है और ये Conservative पार्टी का एक एक्सट्रीम सेक्शन है, पर उसके साथ साथ नॉर्दर्न आयरलैंड, स्कॉटलैंड में भी इसका इम्पैक्ट अलग अलग तरीके से हो रहा है। इसीलिए Brexit जितने फ्रैक्चर्स थे यूनाइटेड किंगडम में, उसको और भी वो मदद कर रहा है वाइडन करने के लिए। ये यूनाइटेड किंगडम के लिए अच्छा खबर नहीं है और पिछले दो चुनाव में द रेफरेंडम चुनाव दोनों जो हुए हैं, इससे ये सुलह होने की नज़र नज़र नहीं आता।
आपकी बात से स्पष्ट है कि जितनी विभाजनकारी शक्तियाँ होती हैं एक समाज में, वो Brexit के ना होने की वजह से शांत थी, लेकिन Brexit के आने की वजह से वो दरक चुकी हैं।
Brexit हो ना हो, जो डिविजन्स है जो आयरलैंड में, नॉर्दर्न आयरलैंड में, स्कॉटलैंड में और ख़ुद जिसको इंग्लैंड का ग्रेट ब्रिटेन कह सकते हैं, उनके अंदर सब में ये डिविजन्स जो पैदा हुए हैं रहेगा और देखना पड़ेगा भविष्य में होता क्या है। वैसे चुनाव में क्या होने वाला है ये तो हम हिंदुस्तान में भी प्रिडिक्ट कर चुके हैं, उसमें भी हम गलत निकलते हैं <laughs> और यूनाइटेड किंगडम में जाके उसका प्रिडिक्शन ना करना हमारे लिए बेहतर होगा।
हम्म। हाँ। नहीं, उचित होगा। <laughs> सबसे अंतिम सवाल आपसे कि जनमत बहुत तरीकों से प्रभावित होता है, जैसे आपने अभी कहा व्हाट्सएप, पैसे, तो ये सारी चीजें कैसे इंग्लैंड को प्रभावित करती होंगी? हम लोग तो बहुत दूर हैं, इसके बारे में कुछ आप बता पाएं।
वेल देखिए, इंग्लैंड में पैसे का खेल पहले चुनाव में इतना ज़्यादा नहीं होता था, क्योंकि वहाँ पर कुछ हद तक पैसे की खेलों पर कंट्रोल होता था और छोटा सा मुल्क है, वहाँ पर दस हज़ार की भीड़ इकट्ठा हो गई तो बहुत बड़ी भीड़ मानी जाती है।
हम्म। हम्म।
साठ मिलियन लोगों की आबादी है, ठीक है ना, यूपी से एक चौथाई हिस्सा है। तो ये तो हमारे लिए शर्म की बात है कि ऐसे छोटा मुल्क ने हमारे ऊपर एक ज़माने में कब्जा कर लिया था, वो अलग बात है, पर है तो छोटा मुल्क, तो इसीलिए पहले इतना पैसे के इतना फ़र्क नहीं पड़ता था।
हम्म। हाँ हाँ।
अब मास पॉलिटिक्स जो था उसी से चुनाव का निर्धारण होता था। अब जो है क्योंकि सोशल मीडिया जो पता नहीं चलता उसके अंदर हो क्या रहा है, Brexit एक कहते हैं कि कैम्ब्रिज एनालिटिका का बहुत बड़ा पहला जय था इस तरह का, <clears throat> इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप का हुआ। तो इसीलिए देखना पड़ेगा कैसे इन सब चीज़ों का खेल होता है, और ये कुछ हद तक बाद में पता चलता है, बहुत ज़्यादा पहले पता नहीं चलता। पर आज के तारीख पे सोशल मीडिया में जो पैसा खर्च होता है, जो दिखता नहीं है, उसका एक बहुत बड़ा असर चुनाव पे पड़ सकता है।
हम्म
देखना पड़ेगा क्या होगा उससे। इसमें खास ये बात है कि इसका <clears throat> धार जो है कॉर्बिन के खिलाफ होगा। <clears throat> इस व्हाट्सएप कैंपेन जो होता है वो राइट विंग के पैसे से चलता है, तो ये पेड फॉर पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा है और ये Jeremy Corbyn के खिलाफ होगा, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म
देखना पड़ेगा कॉर्बिन इससे, Labour Party इससे उभर सकती है नहीं, या तो लेबर के अंदर जो ताक, जो शक्तियाँ थी जो Jeremy Corbyn को हटाना चाहते हैं, जो करीब करीब Conservative पार्टी के साथ मिलना चाहते हैं एक हिसाब से राजनीतिक रूप में, उनका जय होता है अगर कॉर्बिन हारता है। तो इसीलिए इस तरह के फोर्सेस का धार जो है कॉर्बिन के खिलाफ रहेगा। देखना पड़ेगा कॉर्बिन इससे कैसे उभर सकते हैं। काफ़ी हद तक यंग जनमत उनके साथ है, देखना पड़ेगा इससे फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा।
शुक्रिया इस पर हमसे बातचीत करने के लिए। तीसरी दुनिया की परेशानियां विकसित देशों में भी है, सोचिएगा। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।